बीफ एक्सपोर्ट को प्रमोट करने का वादा करने वाले British prime minister rishi Sunak का मंदिर प्रवेश स्वागत, पूजा अर्चना, बाकी सब चंगासी। दोस्तों, ratan lal बोल रहा हूं और आप देख रहे हैं AmbedkarNama। अभी उदयनिधि स्टालिन के एक बयान से देश में बवाल मचा हुआ है सनातन धर्म को लेकर, और मोटा मोटी देश दो वैचारिक रूप से वैचारिक रूप से दो खंडों में बटा हुआ है। प्रकाश राज, कमल हसन जैसे नेताओं ने स्टेटमेंट दिया है और लीडर्स, एक्टर्स ने स्टेटमेंट दिया है। इस एपिसोड में हम बताने जा रहे हैं आपको कि मंदिर को लेकर आज भी दलितों की, महिलाओं की क्या स्थिति है, और इसके साथ-साथ इतिहास में ले चलूंगा कि बाबा साहब ने मंदिर प्रवेश को लेकर आपको क्या कहा था। मंदिर प्रवेश को लेकर गांधी अपमानित हुए थे, जगजीवन बाबू अपमानित हुए थे मूर्ति का अनावरण कर, करने के बाद। इंदिरा गांधी, सोनिया गांधी, तमाम ऐसे लीडर को अपमान झेलना पड़ा था। पूरा वीडियो देखते रहिएगा, सुनते और समझते रहिएगा कि आपके लिए मंदिर प्रवेश जरूरी है, शिक्षा, रोजगार, स्वास्थ्य कौन जरूरी है। और अंबेडकर साहब ने 1932 में पूना पैक्ट के तुरंत बाद पुणे और बंबई में दो उनके व्याख्यान है, कुछ अंश उसमें से आपको बताऊंगा कि आपके लिए जरूरी क्या है। चलिए अब स्टोरी शुरू करते हैं। जी ट्वेंटी की मीटिंग खत्म हो चुकी है और प्रधानमंत्री, ब्रिटिश प्रधानमंत्री वो गए थे अक्षरधाम मंदिर 30 जुलाई 2022। तब ऋषि सुनक पीएम पद के लिए कैंपेन कर रहे थे। इसी दौरान उन्होंने एक ट्वीट में बताया था कि अगर वह ब्रिटेन के पीएम चुन लिए जाते हैं तो वह वह लोकल मीट इंडस्ट्री को प्रमोट करेंगे। बीफ और लैम्ब मीट का उत्पादन करने करने वाले किसानों को बढ़ावा देंगे। उन्होंने ट्वीट के साथ द टेलीग्राफ को दिए गए इंटरव्यू का लिंक भी शेयर किया था। तो ये मसला है। वो अभी गए थे अक्षरधाम मंदिर, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर उनके फोटोज, वहाँ पूजा अर्चना किया है उन्होंने। अब आइए हाल फिलहाल में जो घटनाएं देश में हो रही है कुछ उस पर नजर डालते हैं। सबसे पहले ताज़ा घटना, मध्य प्रदेश के पन्ना महारानी जीतेश्वरी देवी को मंदिर से घसीट कर बाहर कर दिया गया और हवाला दिया गया कि वह मंदिर के गर्भगृह में प्रवेश करने की कोशिश कर रही थी। चूंकि वो विधवा हैं इसलिए वो ऐसा नहीं कर सकती। इतना ही नहीं, पुलिस ने उन पर धार्मिक भावना आहत करने का आरोप लगाते हुए गिरफ्तार कर लिया। वहां के superintendent of police Sai Krishna S Thota ने बताया है, मीडिया में जो रिपोर्ट्स आ रही है, कि परंपरा के तौर पर राज परिवार के पुरुष ही चौवर डुलाने का काम करते हैं। राज परिवार में पुरुष के रूप में उनके बेटे को चौवर डुलाने आना था।
बेटा नहीं आया तो जितेश्वरी देवी खुद को खुद ही आगे बढ़ गई। वो आरती करने मंदिर के गर्भगृह में चली गई। चूंकि वे विधवा हैं इसलिए उनका आरती करना उचित नहीं था, उन्हें बाहर निकाला गया। मेडिकल परीक्षण भी कराया जाएगा, उन्होंने उस समय कहा था, हो चुका होगा। मंदिर के पुजारी संतोष तिवारी ने भी घटनाक्रम को दुखद बताया। महिला को देखिए, आप वीडियो देख रहे होंगे, फोटोग्राफ्स भी देख रहे होंगे, कैसे पुरुष घ-, घसीट रहे हैं, वो भी राज परिवार की, अ, महिला है, चूंकि महारानी है तो जाहिर है कि कोई दलित बैकवर्ड तो होंगे नहीं, वो अपर कास्ट होंगे। तो अपर कास्ट के बहुत सारे जो संगठन बार बार उनकी भावना आहत होती रहती है, बार बार आहत होती है, कभी फिल्म पर, कभी, अ, मौर्य के वक्तव्य पर, स्वामी प्रसाद मौर्य के वक्तव्य पर, कभी स्टालिन के वक्तव्य पे, लेकिन एक महिला को जिस तरह से घसीटा जा रहा है इस पर उनकी भावना आहत नहीं हुई। इसलिए मैंने महिला का एग्जाम्पल दिया, वो जानना आपको बेहद जरूरी है कि क्या स्थिति है, विधवाओं के साथ किस तरह से व्यवहार इस देश में किया जाता रहा है। बानगी भर आपको हमने दिखाया है कैसे, अ, बेइज्जत, अ, की गई है महारानी पन्ना की। चलिए अब इतिहास पे कुछ दृष्टि डालते हैं कि इतिहास में क्या-क्या हुआ, प्रमुख घटनाएं। जगन्नाथ मंदिर में महात्मा गांधी को उस वक्त रोका गया था जब मुसलमानों, हरिजनों और दलितों के दल को लेकर मंदिर पहुंचे थे। आपको यहाँ याद दिला दूं कि महात्मा गांधी पर कई बार हमले हुए थे मंदिर प्रवेश को लेकर और जान तक जाने की नौबत हुई थी। पुणे में भी हुआ था, सुना देवघर में भी हुआ था, कई जगह हमले हुए थे। दूसरी घटना, पुरी के जगन्नाथ मंदिर में उस समय की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को प्रवेश की अनुमति नहीं मिली थी। बताया गया था कि पारसी फिरोज गांधी से शादी करने के चलते उन्हें एंट्री नहीं मिल सकी थी। उस समय मंदिर बोर्ड पर ही लिखा हुआ था कि केवल हिंदू ही प्रवेश कर सकते हैं। आज क्या स्थिति है ये उड़ीसा के साथ ही बता सकते हैं, मुझे एग्जैक्टली अभी नहीं पता। एक और घटना, जगजीवन बाबू 24 जनवरी 1978 में बतौर रक्षा मंत्री बाबू जगजीवन राम वाराणसी में एक मूर्ति का अनावरण करने पहुंचे थे। उन्होंने मूर्ति का अनावरण तो कर दिया, लेकिन उनके द्वारा मूर्ति छू लेने के बाद वहां मौजूद लोगों ने कहा कि अछूत के छू लेने से मूर्ति अपवित्र हो गई है। इसे पवित्र करने के लिए मूर्ति को गोबर लगाकर गंगा जल से धुलवाया गया था। इस घटना से व्यथित होकर बाबू जगजीवन राम ने कहा कि मैं मानता हूं कि जो व्यक्ति यह समझता है कि किसी के छू देने से पत्थर की मूर्ति अपवित्र हो जाती है, उसका दिमाग ही पत्थर जैसा होगा। जरा सोचिए, देश के रक्षा मंत्री होने के बावजूद उन्होंने उस समय इतना अपमान सहा, छात्र जीवन में क्या हुआ होगा। एक और घटना उन्नीस सौ चौरासी में जब राजीव गांधी भारत के प्रधानमंत्री थे, उस दौरान उनकी पत्नी सोनिया गांधी, जो कि काठमांडू में पशुपति नाथ मंदिर में प्रवेश करने गई थी, वहां पर मंदिर गई थी, उनको वहां रोक दिया गया था। कहा गया कि ईसाई और इटली से होने के चलते कारण उन्हें प्रवेश की अनुमति नहीं मिली। इसको लेकर राजनीतिक स्तर पर भी काफी बवाल हुआ था। 1977 में इस्कॉन के संस्थापक भक्ति वेदांत स्वामी प्रभुपाद के भक्तों को भी जगन्नाथ मंदिर में प्रवेश की अनुमति नहीं मिली थी। उन्नीस सौ अंठानवे में फिर सोनिया गांधी का जिक्र आ रहा है। कोई ऐसी स्थिति का सामना करना पड़ा जब उन्होंने तिरुपति मंदिर में विजिटर बुक में साइन किया। तब तिरुपति बोर्ड के अध्यक्ष रहे कांग्रेस नेता सुब्बा रामी रेड्डी ने उनकी एंट्री में मदद की थी। साल 2005 में थाईलैंड की महारानी महाचक्री श्रीधरन को बौद्ध अनुयायी होने के कारण जगन्नाथ मंदिर में नहीं जाने दिया गया था। 2006 में स्विट्जरलैंड की नागरिक एलिजाबेथ जिगलर को भी अनुमति नहीं मिली थी। चलिए महाराष्ट्र चलते हैं। नासिक के शिंगणापुर शनि मंदिर में 400 साल से चली आ रही प्रथा के खिलाफ जब आवाज उठी तो 2011 में महिलाओं को प्रवेश की, मंदिर प्रवेश की अनुमति दी गई, लेकिन सुरक्षाकर्मियों, मंदिर के पुजारियों, ग्रामीणों द्वारा महिलाओं को मंदिर में जाने से मना किया गया। इस तरह का व्यवहार किसी भी व्यक्ति की गरिमा और उसके अस्तित्व के ऊपर सीधा प्रहार है, जो निंदनीय है और उनके मौलिक अधिकारों का उल्लंघन भी है। तृप्ति देसाई ने इसके खिलाफ अभियान शुरू किया था। केरल में प्रसिद्ध सबरीमाला मंदिर के बारे में आप जानते ही हैं। 10 वर्ष से लेकर 50 वर्ष तक की महिलाओं के प्रवेश पर रोक हटाए जाने को लेकर भी काफी बवाल मचा था। ये सब आपको थोड़ा सा रिफ्रेश कर रहा हूं। अब चलिए आइए हाल की घटनाओं पे, कुछ खास घटनाओं पर फिर नजर डालते हैं कि हाल हाल में कहां कहां क्या हुआ है। कि तत्कालीन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का मामला है और इस मामले पे आप सब परिचित हैं। स्वामी प्रसाद मौर्य ने सवाल उठाते हुए पूछा था कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को दिल्ली के मंदिर में आदिवासी होने के कारण अपमानित होना पड़ा, मंदिर के पुजारियों ने गेट के अंदर नहीं जाने दिया। मेरे बारे में कोई कहता है कि जबान काट लेंगे, कोई कहता है कि सिर कलम कर देंगे, इससे मैं डरने वाला नहीं हूं। मैंने हमेशा से दलित व पिछड़ों वर्ग की लड़ाई लड़ी है। बाबा लोग आजकल सुपारी देते हैं। उदयनिधि के मामले में वही बाबा थे जो दस कितना लाख का सुपारी दिए थे। हम्म, पता नहीं बाबा लोग के पास पैसा कहाँ से आता है। सीबीआई, इनकम टैक्स, ईडी क्यों नहीं जाती है। राष्ट्रपति, पूर्व राष्ट्रपति कोविंद, रामनाथ कोविंद, 18 मार्च 2018, फिर जगन्नाथ मंदिर।
में राज इनको और उनकी पत्नी सविता कोविंद के साथ वहां के पंडों ने, पंडाओं ने दुर्व्यवहार कर, किया, उसकी घटना सामने आई और महामहिम पूरी मंदिर में प्रवेश नहीं कर पाए। बाद में घुटने के दर्द का हवाला दिया गया था। सोचिए, अभी की बात है, अठारह की बात है, पांच साल पहले, और राष्ट्रपति मुर्मू का मामला तो अभी का है। चलिए मध्य प्रदेश के कुछ और घटनाओं पर लिए चलता हूं। अठारह फरवरी 2023 खंडवा जिले के ग्राम भराटी का एक मामला है। शिवरात्रि पर्व पर dalit samaj का एक युवक शिव मंदिर पहुंचा तो उसे मंदिर के अंदर जाने से रोका गया। पुजारी ने कहा, तुमको बाहर से ही पूजा करनी चाहिए। इसके बाद विवाद बढ़ा तो पुलिस ने हस्तक्षेप किया। बाद में पुजारी ने युवक से जल अभिषेक करवाया। 18 फरवरी 2023 मध्य प्रदेश खरगोन के कसराबाद में महाशिवरात्रि पर शिव मंदिर पर गए दलितों के साथ मारपीट हुई। वीडियो वायरल होते ही हड़कंप मच गया था। वहीं खरगोन के ही सनादत थाने में, सनादत थाने के छपड़ा गांव में अभिषेक, जलाभिषेक के लिए गए परिवार के साथ बद-, बदसलूकी हुई। इतना ही नहीं, महिलाओं के साथ भी बुरा बर्ताव किया गया। यहाँ ऊंची जाति वाले नहीं चाहते थे कि दलित मंदिर में जाकर पूजा अभिषेक करें। पहले बहसबाजी हुई, फिर मारपीट की बात भी सामने आई। 21 जुलाई 2023, इसी साल की बात है, धार के कुक्षी विकासखंड के ग्राम लोहारी के मंदिर के सामने एक फ्लैक्स लगाकर दलितों के प्रवेश को प्रतिबंधित कर दिया गया। उनका कहना था कि dalit samaj के लोगों को मंदिर में जाने से रोका गया है। प्रशासन ने फ्लैक्स को मंदिर से हटवाया। पुलिस ने फ्लैक्स लगाने वाले प्रहलाद विश्वकर्मा के खिलाफ एससी एसटी एक्ट के तहत मामला दर्ज किया। यहाँ ये सोचने वाली बात है कि जिसने लगाया उस पर हुआ, जिसने लगवाया उस पर जान, उसको पता नहीं क्या हुआ उसको। फ्लैक्स पे जो लिखा था, देखिए, यह मंदिर सार्वजनिक नहीं है, यह संपदा व्यक्तिगत निजी है। ऐसे में विशेष निवेदन है कि हरिजनों का मंदिर में आना सख्त मना है। धन्यवाद जागीरदार। 17 अप्रैल 2023 मध्य प्रदेश के शिवपुरी में बलारपुर माता मंदिर जा रहे श्रद्धालुओं को फॉरेस्ट अधिकारियों ने रोक दिया। इन पर ग्रामीणों और महंत का फॉरेस्ट अधिकारियों के बी-, इस पर ग्रामीणों और महंत का फॉरेस्ट अधिकारियों से विवाद हो गया। विवाद इतना बढ़ गया कि बाबा ने फॉरेस्ट चौकी के गेट पर ही ताला लगा दिया। इसके बाद वह ग्रामीणों को लेकर सुरवाया थाने मा-, में जाकर मामला दर्ज करवाया। 6 जून 2023 उत्तराखंड तीन बड़े मंदिरों में, जो कि महानिर्वाणी अखाड़ा के अधीन आते हैं, महिलाओं और लड़कियों को छोटे कपड़े पहनकर जाने से रोका गया।
रोक लगा दी गई और ड्रेस कोड लागू कर दिया गया। महानिर्वाणी अखाड़ा के सचिव और अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष श्री महंत रविंद्र पुरी ने कहा कि महानिर्वाणी अखाड़ा के अंतर्गत आने वाले मंदिरों में महिलाएं और लड़कियों छोटों के कपड़ों के साथ प्रवेश नहीं कर सकते। श्री श्रीमंत रविंद्र पुरी ने लड़कियों और महिलाओं को उनके परिवार के सदस्यों से अपील की कि वे मंदिर में कम से कम 80% ढके शरीर के साथ आएं। उन्होंने दावा किया कि यह नियम पहले से ही दक्षिण भारत और महाराष्ट्र में के मंदिरों में लागू है। उन्होंने कहा यह व्यवस्था यहाँ भी लागू की जा रही है ताकि श्रद्धालु मंदिर में आएं तो उन्हें किसी असहज स्थिति का सामना न करना पड़े। मतलब हद है, पुजारी या मर्द जो है लंगोट पहन के जा, जा रहा है, उससे महिलाएं भी तो असहज हो सकती हैं, लेकिन उस पर चर्चा नहीं। ये है महिलाओं की स्थिति इस धर्म में, जिस सनातन धर्म को आप मानते हैं, जिसकी पूजा करने जा रहे हैं। आप तय कर लीजिए कि आपको जाना है या नहीं जाना है। दोस्तों, अब लिए चलता हूं थोड़ा बाबा साहब के मूवमेंट पर। महाड़ आंदोलन के बाद बाबा साहब ने कालाराम टेम्पल आंदोलन चलाया था और उस समय वो गोलमेज सम्मेलन में भी लंदन में थे और कालाराम टेम्पल में बहुत विवाद हुआ था, मारपीट भी हुआ था। कई एपिसोड AmbedkarNama पर आप देख चुके हैं। लेकिन जब आंदोलन खत्म हुआ, उन्होंने कहा कि मैंने अपनी ऊर्जा और पैसा सब कुछ बर्बाद किया, मंदिर आंदोलन चलाने का कोई फायदा नहीं, बंद कर दो इसको कि मंदिर जाने से हमारा कोई उद्धार नहीं होगा। उन्होंने बार बार कहा कि इतने हमारे पुरखे हजारों वर्ष से हिंदू धर्म मानते रहे, लेकिन क्या हुआ, उनका कभी उद्धार नहीं हुआ, उसी में अछूत बनकर रहे। अब उनके दो स्टेटमेंट को मैं आपको कोट करता हूं जो पूना पैक्ट के तुरंत बाद का है और जो मैंने इंसिडेंट्स बताए, जो घटनाएं दलितों के साथ देश में हो रही है, मोहन भागवत साहब उस पर नहीं बोलते हैं, चुनाव के समय आरक्षण पर वो जरूर बोलते हैं। दो स्टेटमेंट आपको सुनाता हूं और सुनिए और आपको तय कीजिए कि बाबा साहब की बात मानते हैं या आस्था पे आपके ऊपर ज़्यादा हावी है कि आप मंदिर जाएंगे, अपमानित होंगे, बेइज्जत होंगे, क्या होंगे, ये आपको तय करना है। पहले मैं बाबा साहब के दो स्टेटमेंट आपके सामने रखता हूं। मंदिर जाने से आपका उद्धार नहीं होगा। 28 सितंबर 1932 पूना पैक्ट के तुरंत बाद का है। और उसके बाद जो राजनीतिक अधिकार मिले थे, पहले था पूना पैक्ट से पहले कि 20 साल तक आरक्षण रहेगी, लेकिन पूना पैक्ट के बाद हुआ कि नहीं, जब तक दोनों की सहमति नहीं होगी तब तक आरक्षण जारी रहेगा। तो जो अधिकार मिले थे राजनीतिक अधिकार, उसके संदर्भ में बात कर रहे हैं कि मतलब ये कि आपके हाथ में अलौकिक शक्ति आई है, उसका इस्तेमाल आप अपनी आर्थिक उन्नति के लिए करें, एक और सूचना मैं आपको देना चाहता हूं जो महत्वपूर्ण है और उस पर ध्यान देना जरूरी है। आज हर जगह आपके लिए मंदिरों के दरवाजे खोले जाने के बारे में चर्चा है। इस काम को करने की इच्छा रखने वालों के अच्छे उद्देश्य के बारे में मुझे कोई आशंका नहीं। हालांकि आप यह न भूलें कि मंदिर में जाने से आपका उद्धार नहीं होने वाला है। मंदिर की मूर्ति के इर्द गिर्द डोलने वाली आध्यात्मिक भावना से आपके पेट का गड्ढा कैसे भरा जाए, इस बारे में आपको ज़्यादा सोचना चाहिए। खाने के लिए अनाज नहीं, तन ढकने के लिए जरूरी कपड़े नहीं, शिक्षा पाने की व्यवस्था नहीं, धन के अभाव के कारण बीमारी का इलाज कराना संभव नहीं। ऐसी दीनहीन स्थिति में हमारा समाज फंसा हुआ है। इन स्थितियों में बदलाव लाने वाले लाने वाले जीवन के जरूरी सुख पाने के लिए उद्देश्य को ध्यान में रखकर आपको अपना अगला कार्यक्रम तय करना होगा। मंदिर में जाने के मार्ग खुल, खुल गए, अस्पृश्यता हटी, केवल इसलिए जो हक मिले हैं उसे गंवाना ठीक नहीं होगा। आज हमारी जो स्थिति है वो हमारे भाग्य का फल है। इस तरह की मूर्ख कल्पनाओं से आपको मुक्ति चाहिए, उसको मुक्त कीजिए, उससे अलग होइए। मुझे पक्का विश्वास है कि इस तरह की कल्पनाओं से छुटकारा पाकर हम में से हर व्यक्ति अगर राजनीति पर ध्यान रखकर मिले हुए राजनीतिक मौकों को सही सही उपयोग करे तो अपने समाज के दुख जरूर दूर होंगे। एक और भाषण 1932 अक्टूबर का है और ये पुणे का है। कह रहे हैं कि मंदिर प्रवेश की बजाय आर्थिक व सामाजिक सुधार पर अधिक ध्यान दें। डॉक्टर अंबेडकर पुणे में ये व्याख्यान दे रहे हैं। डॉक्टर अंबेडकर ने कहा कि अस्पृश्य अस्पृश्यता विरोधी आंदोलन में निश्चित रूप से शिथिलता आई है, लेकिन चूंकि यह आंदोलन केवल अस्पृश्यों के मंदिर प्रवेश तथा सवर्ण लोगों के साथ खाने पीने पर रोक हटाने से संबंधित था, इसलिए मैं इस तथ्य से बहुत व्याकुल हुआ हूं कि इन्होंने लोगों के बीच काफी बैर भाव पैदा कर दिया है, उन्हें ठोस लाभ नहीं पहुंचाया है। अस्पृश्यता विरोधी लीग तथा इस उद्देश्य के लिए काम कर रहे लोगों का ध्यान मंदिर प्रवेश और साथ खाने पीने की बजाय अस्पृश्यों के आर्थिक, शैक्षिक और सामाजिक विकास पर होना चाहिए, विकास पर जरूर जरूर होना चाहिए। कुएं खोलने और अस्पृश्यों के बच्चों को पब्लिक स्कूलों में भर्ती करने के लिए इनके द्वारा सार्वजनिक दृष्टिकोण विकसित किया जाना चाहिए। सोचिए, स्कूल कॉलेज की बात कर रहे थे डॉक्टर अंबेडकर कि मंदिर जाने से आपका उद्धार नहीं होने वाला है। सनातन धर्म का पैराडॉक्स देखिए कि मैंने ऋषि सुनक से बात शुरू की थी कि ऋषि सुनक यहाँ तो गाय माता है और साधु लोग कैसे खड़े थे देख लीजिए, वहां पूजा अर्चना हुआ, पूरा एकदम जय जय हुआ।
और इसी हिंदू धर्म में रहने वाले महिलाओं और दलितों के साथ ये सनातन धर्म कैसा व्यवहार करता है, मैंने कुछ उदाहरण दिए हैं। इससे मुक्ति पाइए और डॉक्टर अंबेडकर के बताए रास्ते पर चलिए। शिक्षा, पढ़ाई लिखाई, रोजगार, स्वास्थ्य पर ध्यान दीजिए। मंदिर जाने से और भगवान के दर्शन के बिना कोई नहीं मरता। मंदिर अगर नहीं गए तो उसे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। शुक्रिया, देखते रहिए AmbedkarNama, शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए। जल्दी मिलता हूं आपसे अगले एपिसोड में। शुक्रिया, jay bhim.